सुप्रीम कोर्ट ने कुरान की आयतों के खिलाफ दाखिल याचिका को खारिज कर दिया है। इसके साथ ही कोर्ट ने पचास हजार रुपये का जुर्माना भी लगाया है। इस याचिका को शिया वक्फ बोर्ड के पूर्व चेयरमैन wasim rizvi ने दाखिल किया था। उनका कहना था कि इन आयतों को पढ़कर छात्रों को इससे मिसगाइड किया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस आर एफ नरीमन की अगुवाई वाली बेंच ने इस याचिका पर सोमवार को सुनवाई की। सुनवाई के दौरान याचिकाकर्ता के वकील ने कहा कि मुझे इस एस एल पी के बारे में सारे तथ्य पता हैं। इस पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये एस एल पी नहीं रिट है और आप अपनी याचिका को लेकर कितने गंभीर हैं। इस पर याचिकाकर्ता के वकील ने कहा कि मदरसों में ये आयतें पढ़ाई जाती हैं, छात्रों को इससे मिसगाइड किया जाता है। यही आयतें पढ़कर और समझाकर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आतंकवादी तैयार किए जाते हैं। इस पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये निराधार याचिका है। कोर्ट ने पचास हजार रुपये का जुर्माना लगाकर याचिका खारिज की। wasim rizvi ने किस तर्क के साथ इस याचिका को दाखिल किया था? उत्तर प्रदेश शिया वक्फ बोर्ड के पूर्व चेयरमैन wasim rizvi की तरफ से ये याचिका दायर की गई थी। उनका कहना था कि कुरान की छब्बीस आयतें आतंक को बढ़ावा देने वाली हैं और उन्हें हटाया जाना चाहिए। याचिका दाखिल करने से पहले याचिकाकर्ता रिजवी ने एहतियातन मूल सवाल पर याचिका की प्रति देश भर के छप्पन रजिस्टर्ड इस्लामिक संगठनों और संस्थानों को भी अपना रुख साफ करने के लिए भेजा था। सुप्रीम कोर्ट के द्वारा wasim rizvi की इस याचिका को खारिज करने और उन पर पचास हजार रुपये जुर्माना लगाए जाने को लेकर मुस्लिम संगठनों ने खुशी जाहिर की है।
हज़रात, नहायत खुशी की बात है कि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ने ज़बरदस्त तरीके से wasim rizvi की याचिका को खारिज कर दिया। सिर्फ खारिज ही नहीं किया बल्कि पचास हज़ार रुपये का जुर्माना भी लगाया है। All India Shia personal board का लीगल सेल पूरी तरीके से इस मामले के ऊपर निगाह रखे हुए था और all India Shia personal board का लीगल सेल और उसके कन्वीनर अफजल इमाम साहब इस मामले को अच्छी तरीके से देख रहे थे। मैं हिंदुस्तान के मुसलमानों को मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि कुरान पाक की आयतें तो दूर की बात है, कोई कुरान पाक के एक ज़ेर व ज़बर को इधर से उधर नहीं कर सकता है। मैं आप तमाम हजरात की खिदमत में मुबारकबाद देना चाहता हूँ इस ज़बरदस्त तरीक़े की कामयाबी की, और हमें अपनी अदलिया के ऊपर भरोसा है कि हमारी अदलिया हमेशा इसी तरीके से आगे भी इंसाफ करती रहेगी ताकि कुरान पाक के ऊपर कभी और मज़हब इस्लाम के ऊपर और रसूल इस्लाम के ऊपर कोई उंगली ना उठा सके। फ़क़त वस्सलाम।
ब्यूरो रिपोर्ट, Aaj Ki Khabar.